Subscribe करें हमारा YouTube channel, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी YouTube अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, parishkar World में आप सभी का स्वागत है। आपके सामने मैं डॉक्टर नमिता शर्मा आज बात करूंगी बहुत ही खूबसूरत टॉपिक पर, वैदिक सूक्त। देखिए, वैदिक सूक्त जो हमारा टॉपिक है, ना केवल कॉलेज व्याख्याता बल्कि स्कूल व्याख्याता, सेकंड ग्रेड और आपके नेट के एग्जाम के दृष्टिकोण से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम बात करेंगे अग्निसुक्त पर, लेकिन अग्निसुक्त पर जाने से पहले थोड़ा सा मैं आपको एक कॉन्सेप्ट जो देवता का है उसको यहाँ पर क्लियर करना चाहूंगी कि जो हम ये सुनते आ रहे हैं कि देवता क्या है। देखिए, ऋग्वेद में बहुत सारे सूक्त हैं, आप जानते हैं दस मंडल हैं और दस मंडल में बहुत सारे सूक्त हैं, बहुत सारे सूक्तों में बहुत सारे देवताओं की स्तुति की गई है। यानी इससे ये चीज तो क्लियर है कि ऋग्वेद में हर सूक्त का अपना एक देवता है, लेकिन हर सूक्त का अपना एक देवता ऐसा क्यों हुआ, तो इसके लिए हम जानेंगे कि देव का क्या, ये जो देव है इस शब्द का क्या कॉन्सेप्ट है। देखिए, देव शब्द सुनते ही हमारे जहन में एक फीलिंग आती है कि देवता जो हमारी बात सुनता है, देवता जो हमें कुछ देता है, यानी देवता से हम हमेशा इसी चीज का अभिप्राय लगाएंगे कि जो हमें देता है, जो हमारा पोषण करता है, जो हमारा ख्याल रखता है, जो हमारी रक्षा करता है, वह क्या है, देवता है। इसी तरीके से क्या हुआ कि ऋग्वेद में हर सूक्त में आ, किसी को कोई देवता अच्छा लगा तो किसी को कोई देवता, और पर्टिकुलर उस देवता से जो कामना की गई उस देवता के नाम पर ही उस क्या कर दिया गया, सूक्त का नाम रख दिया गया। यानी अगर हम बात करें अग्नि की, तो अग्निसुक्त में क्या हुआ, अग्नि की ही विशेषता बताई गई, अग्नि से ही कुछ मांगा गया और अग्नि को ही बहुत महान देवता स्थापित किया गया। तो ऋग्वेद में हर सूक्त का अपना एक देवता है, ये चीज हमने यहाँ पर जानी। चलिए अब हम आगे चलते हैं। देखिए कि मैंने अभी आपसे बात करी कि प्रत्येक सूक्त का, ऋग्वेद में बहुत सारे सूक्त हैं और हर सूक्त का अपना एक देवता है, ये चीज क्लियर हो गई। अब देखिए, ये जो देवता है, हर देवता की क्या की गई है, स्तुति की गई है। कि जैसे अगर हम अग्नि की बात करें तो विश्वामित्र ने क्या किया है, अग्नि की स्तुति की है। अगर हम इंद्र का जिक्र करेंगे तो गृत्समद ने क्या किया, इंद्र की स्तुति की गई है। जाहिर सी बात है कि भाई जिस सूक्त का जो देवता होगा उसकी स्तुति तो की ही जाएगी, लेकिन स्तुति करने से मतलब उस देवता को वहां पर क्या बता दिया गया, महान बता दिया गया, राइट। अब हम बात करते हैं, देखिए ये सबसे पहले हम देवता शब्द को जान लेते हैं कि जो देव शब्द है इससे क्या अभिप्राय है। यास्क ने जो देव शब्द का निर्वचन किया है वो क्या है, देवो दानाद वा दीपनाद वा द्योतनाद वा, ऐसा उन्होंने अपने निरुक्त में कहा। देखिए यहाँ पर बिल्कुल मैंने आपको रेफरेंस भी दिया है कि निरुक्त में ये कहा गया है कि देवता क्या है, दानाद वा दीपनाद वा द्योतनाद वा ध्यू स्थानो भवती इति।
यानी जो हमें क्या करता है, देता है, जो हमें क्या करता है, प्रकाशित करता है। यानी प्रकाशित करने से मतलब क्या है, ऐसा थोड़ी कि हमारे ऊपर लाइट का फोकस डाल दिए, नहीं, जो हमारे भीतर जो हमारे गुण हैं उनको क्या करता है, प्रकाशित करता है। वो हमें ऐसे सात्विक शक्ति का संचार करता है जिससे कि हम अच्छे कार्य करते हैं, जिससे क्या होगा, हमारा चरित्र प्रकाशमान होगा। तो देवता के पीछे यही कॉन्सेप्ट है कि जो हमें क्या करता है, देता है, जो हमें क्या करता है, प्रकाशित करता है। देने का भाव जिसमें है वह क्या है, देवता है। देखो, जो कुछ देता है, मैंने आपसे कहा कि देव शब्द का जो अभिप्राय है उनसे जो सीधे सीधी हमारी फीलिंग्स की अगर मैं बात करूं तो जिसमें देने का भाव आए, जो स्वयं प्रकाशमान है, स्वयं तो प्रकाशमान है और हमें भी अपने गुणों से क्या करता है, जो प्रकाशित करता है। क्योंकि जो स्वयं प्रकाशमान है यानी उसमें तो नैतिक गुण है ही है, उसमें तो उदारता का भाव है ही है, उनमें तो दयालुता का भाव है ही है, लेकिन ईश्वर की स्तुति करने के बाद, उस देवता की स्तुति करने के बाद वही भाव क्या हो, हम में भी जागृत और हम भी नैतिक बने, सात्विक बने, तो हम भी प्रकाशित हो या दूसरे को प्रकाशित करता है। दूसरे से मतलब यहाँ पर कौन है, यजमान से ही है। दूसरे से मतलब यहाँ पर हमसे है, हम यानी चाहे वो ऋषि हो विश्वामित्र, चाहे हम उनकी स्तुति कर रहे हैं, जो भी अग्नि देवता की, जो भी इंद्र की, जो भी वरुण की, यानी पर्टिकुलर जिस भी देवता की जो स्तुति कर रहा है वह उसको जो दूसरों को भी प्रकाशित करता है। और या जो द्युलोकस्थ है, जो द्युलोक में स्थापित है, रहता है। इस दृष्टि से जो हमने ये बेसिक एक छोटी सी आ, मैं कहूँ डेफिनेशन मान लीजिए इसको, निर्वचन है। आ, निर्वचन आप जानते ही हैं कि यास्क ने बहुत सारे शब्दों का जो है अपने निरुक्त ग्रंथ में निर्वचन किया, यानी उनके किस प्रकार से उस शब्द की व्युत्पत्ति हुई है, आ, किस प्रकार से उस शब्द का जो अर्थ है उसके क्या क्या मायने हैं, हम क्या क्या मीनिंग उसका निकाल सकते हैं, वह निर्वचन है। तो यहाँ पर पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, सूर्य, चंद्र आदि बहुत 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 सारे देवता हैं, क्योंकि ये संसार का क्या कर रहे हैं, उपकार कर रहे हैं। अग्नि से क्या हो रहा है, अग्नि से पूरा भरण पोषण हो रहा है। इंद्र से क्या हो रहा है, इंद्र जल को देने वाला है तो हमारी फसल हो रही है। क्षेत्रपति हमारे खेतों की रक्षा करता है, तो वरुण क्या है, नियमों का अधिष्ठाता है। इस तरीके से हर देवता का अपना क्या है, अलग अलग रोल है, और अलग अलग रोल होने की वजह से हर जो देवता है वह क्या कर रहा है, संस्कार, संसार का उपकार ही कर रहा है। देखिए, अतएव अब यहाँ पर हम इस कंक्लूजन पर पहुंच गए। ये तो हमने पढ़ लिया कि ठीक है, इसके बाद हम किस कंक्लूजन पर निकले कि जो वैदिक ऋषि है कि यहाँ पर ये पता चल गया कि देवता कुछ ना कुछ देता है, तो इसका मतलब हमें अगर भाई देवता हमें दे रहा है तो हमें उसके लिए क्या करना चाहिए, कृतज्ञता का भाव रखना चाहिए, राइट। तो हर जो ऋषि है उसने अपने कृतज्ञता स्वरूप यानी अपनी कृतज्ञता के भाव को स्पष्ट करने के लिए उस देवता की क्या कर दी, स्तुति प्रारंभ कर दी, ठीक है।
और उनके अनुग्रह की कामना की। और जिस देवता को लक्ष्य में रखकर कि भाई मुझे तो अग्नि की स्तुति करनी है, तो अग्नि को लक्ष्य में रखकर मैंने अग्नि के लिए मंत्रों की स्थापना कर दी। इंद्र अगर मुझे अच्छा लग रहा है तो मैंने इंद्र की क्या की, अनुग्रह की, मैंने इच्छा की, तो मंत्र की रचना हुई, वही उस मंत्र का क्या हो गया है, देवता हो गया है। और मंत्रों के ऊपर लिखे गए जो देवता का अभिप्राय आता है ना ऊपर, वह आपके तो अग्निसुक्त लिखा हुआ आता है, इंद्र सूक्त ही लिखा हुआ आता है, इसका मतलब उस सूक्त का अभिप्राय क्या है कि वह अग्नि देवता है, वह इंद्र देवता है। मंत्र का वर्ण्य विषय यानी कि अगर हमने जैसा भी बात करी अग्निसुक्त की, तो इस जो मंत्र अग्नि के लिए दिए जाएंगे वह उसका क्या हो जाएगा, वर्ण्य विषय हो जाएगा। यानी उसमें हम किसकी बात करेंगे, किसकी चर्चा करेंगे, अग्नि के विषय में हम चर्चा करेंगे, राइट। आगे चलते हैं। देखो अब ये एक बड़ा पेचीदगी सा सवाल है जो देवों की संख्या को लेकर एक आ, है कि 33 करोड़ देवी देवता हैं कि 33 हैं, और एक तरफ हम कहते हैं कि ईश्वर एक है। देखिए सबके अलग-अलग जो है आ, मानने की अवधारणाएं हैं, किस ग्रंथ में क्या माना गया है उसको थोड़ा सा मैं, मैंने यहाँ पर आपके सामने रेफरेंस के माध्यम से प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। देखिए ऋग्वेद, ऋग्वेद में कहा, क्या कहा गया है कि ईश्वर मूल रूप से तो एक ही है, यानी ईश्वर तो एक ही है। ऋग्वेद स्पष्ट रूप से इस चीज को स्वीकार कर रहा है। अभी देखिए आगे हम पढ़ेंगे ऋग्वेद में भी अलग-अलग जो देवताओं की कैटेगरी की गई है। तो अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट सेंटेंस है वो अगला है कि देखिए देवता तो एक ही है, ईश्वर तो एक ही है, लेकिन उस ईश्वर की हमने क्या कर ली है, अलग-अलग स्वरूपों में उसकी स्तुति कर ली है, अलग-अलग स्वरूपों में हमने उसको मानना शुरू कर दिया है, तो वही उसके क्या हो गए हैं, अलग-अलग रूप हो गए। अगर वही देवता हमें क्या दे रहा है, पानी दे रहा है, तो वो हमारे लिए इंद्र बन गया है। अगर वही देवता हमें क्या दे रहा है, प्रकाशित हो रहा है जिसमें हम अपना भोजन पका रहे हैं, तो वही देवता हमारे लिए क्या हो गया है, अग्नि हो गया। सिंपल, बस यही कॉन्सेप्ट है कि उसको ही विद्वानों ने इंद्र, मित्र, वरुण आदि अनेक नाम दे दिए हैं। यानी ईश्वर मूल रूप से तो एक ही है, लेकिन उसकी शक्तियों की वजह से हमने उसको अलग-अलग रूप में गिनना शुरू कर दिया है, उसको अलग-अलग शक्ति के रूप में मानना शुरू कर दिया है, और वही उसके क्या हो गए हैं, अलग-अलग नाम हो गए। देखिए इंद्रम मित्रम वरुणम अग्निम आहु एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, ये ऋग्वेद की बहुत फेमस, बहुत ही फेमस पंक्ति है और ये आता भी है बहुत बार। ये वाली लाइन आपके यहाँ तक ही आ जाती है कि ये कहाँ से ली गई है। ये ऋग्वेद के पहले मंडल के 164वां जो है वहां से ली गई है। इसमें क्या कहा गया कि बहुत सारे जो लोग हैं वो क्या करते हैं, एक ही ईश्वर क्या है, ये देखिए सद, यहाँ पे सद क्या, ये सत होगा, है ना, त किसमें बदल गया, द में, कि एक ही सत तत्व, जो एक ही है ना यहाँ पर मूल रूप से कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ईश्वर तो एक ही है, वो सत्व जो सत्व जो तत्व है वह क्या है, एक ही है। इसको ही हम अग्नि के नाम से, यम के नाम से, मातरिश्वा के नाम से, वरुण के नाम से, इस एक तत्व को ही हम अलग-अलग नामों से जानते हैं, राइट। देखिए आगे और चलते हैं। अब यास्क ने भी, ये तो ऋग्वेद में कहा गया, और ऋग्वेद आप जानते हैं वेद जो है अपौरुषेय रचना है, ठीक है। तो यास्क ने भी इसी चीज का समर्थन किया। उन्होंने कहा बिल्कुल सही बात है कि क्या कहा कि मूल सत्ता तो ईश्वर की एक ही है, और, और इस शक्ति की जो एक सत्ता है उसकी क्या विभिन्न विभिन्न अलग अलग शक्तियां हो गई है, और जिनको कि क्या दे दिए गए हैं, अलग अलग नाम भी दे दिए गए हैं। यानी मूल रूप से तो हमारे पास क्या है, ईश्वर एक ही है, और इसकी अलग अलग शक्तियों को हमने क्या कर दिया है, अलग अलग नाम दे दिए हैं। अगर ये हमें प्रज्वलित कर रहा है तो हमने इसको क्या नाम दे दिया है, अग्नि दे दिया है, ठीक है। और यदि हमें ये बारिश दे रहा है तो हमने इसका नाम क्या कर दिया है, इंद्र कर दिया है। यदि हमारे लिए नियमों का धारण कर रहा है तो हमने इसको नाम क्या दे दिया है, वरुण दे दिया है। यदि ये सृष्टि का निर्माता है तो हमने इसका नाम क्या कर दिया है, पुरुष कर दिया है। तो हर जो है देवता उसको अलग-अलग शक्ति के रूप में हमने मानना शुरू कर दिया, लेकिन मूल रूप से ये एक ही है। आगे चलते हैं, देखिए महाभाग्या देवताया एक एवात्मा बहुधा स्तूयते, ये ऐसा किसमें कहा गया है, निरुक्त में। वही भाव है, वही भाव कि एक एव, एव का मतलब क्या होता है, ही, एक ही है आत्मा, बहुधा बहुत लोगों के द्वारा स्तूयते स्तुति की जाती है देवता या देवताओं की। कहने का मतलब क्या हो गया, देवता मूल रूप से तो एक ही और उसकी बहुत प्रकार से क्या की जाती है, स्तुति की जाती है। अब देखिए मूल सत्ता एक हुई, अब हम एक से किस पर आए, तीन पर आए। तीन देवता कैसे माने हैं, ऋग्वेद में उल्लेख किया गया है कि तीन मुख्य देव हैं। अब तीन कौन से हो गए, क्या पर्टिकुलर तीन का कोई नाम है? देखिए अब यहाँ पर हमें कंफ्यूजन में बिल्कुल नहीं पड़ना है। हमने पहले ही पढ़ लिया कि मूल रूप से तो एक ही है ईश्वर, लेकिन उसकी शक्तियों को हमने अलग अलग रूप में डिवाइडेशन कर दिया है। अब ये जो डिवाइडेशन की बात यहाँ पर हो रही है उसके आधार पर ये चीज कही गई है कि एक तो हमने क्या मान लिया कि पृथ्वी पर है, एक हमने मान लिया कि अंतरिक्ष में है, और एक हमने मान लिया कि द्युलोक में है। तो पृथ्वी के रूप में हम किसकी स्तुति करेंगे, अग्नि की स्तुति करेंगे। अंतरिक्ष में हम वायु या इंद्र की स्तुति करेंगे, और द्युलोक में हम क्या करेंगे, सूर्य की स्तुति करेंगे। इसका मतलब कि ये तीन प्रकार से हमने, या तो ऐसे कर लीजिए कि पृथ्वी पर, अंतरिक्ष में और द्युलोक में हमने जो देवता की कैटेगरी उनको तीन भागों में बांट दिया। और इस कैटेगरी के आधार पर ही अभी हम आगे पढ़ेंगे कि पृथ्वी स्थानीय, अंतरिक्ष स्थानीय और द्युलोक स्थानीय, इस तरीके से यहाँ पर अभी तीन पढ़ा, अभी हम आगे तैतीस भी पढ़ेंगे कि इस तरीके से कि ग्यारह देवता हमने इसमें बांट दिए, ग्यारह हमने इसमें बांट दिए और ग्यारह हमने इस तरीके से बांट दिए हैं। देखिए सूर्यो ना दिवस पातु वातो अंतरिक्षात व अग्नि नः पार्थिव्यभ्य। ये कहाँ कहा गया है? ये ऋग्वेद के दसवें मंडल में हमें ये पंक्ति मिलती है। ये जो चीज आपको यहाँ पर बताई गई है, पृथ्वी, अंतरिक्ष और जो द्युलोक की है, वो बात यहाँ पर इस मंत्र के माध्यम से स्पष्ट की गई है। आगे चलते हैं। देखिए यास्क ने, यास्क क्या कर रहे हैं, जो ऋग्वेद में चीज बताई गई है, जो भी विषय वस्तु बताई गई है, जो भी कॉन्सेप्ट बताया गया है, यास्क उसका समर्थन कर रहे हैं अपने निरुक्त में। वह भी क्या कह रहे हैं कि भाई हाँ तीन ही है, यानी अब तक पहले यास्क ने वही ऋग्वेद का समर्थन किया कि मूल रूप से तो एक है, शक्तियों को हमने अलग-अलग डिवाइड कर दिया है। अब मान रहे हम तीन है यहाँ पर देव। कैसे हैं तीन? देखो इन्होंने भी माना अग्नि है या फिर वायु या इंद्र है या फिर सूर्य है। वही चीज जो ऋग्वेद में कही गई उसका ही समर्थन क्या किया, यास्क ने किया। तो दोस्तों यहाँ पर हम कोई मनगढ़ंत बात नहीं कह रहे हैं, ये हम यहाँ पर वही बात उसी चीज का जिक्र कर रहे हैं जो कि हमारे ग्रंथों में लिखा गया है। और देखिए ये क्रमशः तीनों लोकों के, अभी हमने पहले पढ़ा ना पृथ्वी, अंतरिक्ष और द्युलोक, अभी ऋग्वेद में हमने ये पढ़ा। और ये जो तीन देवता हैं इनको तीन लोक का अधिष्ठाता बता दिया गया है कि भाई पृथ्वी का हेड कंट्रोलर कौन है, अग्नि हो गया। अंतरिक्ष को कंट्रोल कौन करेगा, कौन करेगा, वायु या इंद्र। और द्युलोक को कंट्रोल कौन करेगा, यानी वहां का एक एक जो है मिनिस्टर जो है हेड जो है नियुक्त कर दिया गया है। और बिल्कुल कहाँ से निरुक्त उसके सातवें उसमें से अध्याय में से हमने ये जो है कोट किया है रेफरेंस। बिल्कुल दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर जो हमारे ऑथेंटिक ग्रंथ है उनमें से ये रेफरेंस दिया है कि कोई भी बात कहीं से लिखी हुई मनगढ़ंत नहीं है, क्योंकि parishkar क्वालिटी का नाम है और हम रेफरेंस के माध्यम से ऑथेंटिक जो बुक है उसकी ही हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो तीसरा एव देवता इति नैरुक्तः, निरुक्त को मानने वाले क्या हो गए, नैरुक्त है, यानी निरुक्त में क्या कहा गया है कि तीन ही है देवता। ये तो पता ही ना आपको, देवता शब्द स्त्रीलिंग है इसलिए यहाँ पर तीसरा आया है, राइट। अग्नि पृथ्वी स्थानीय, यानी अग्नि जो होंगे वो कौन से देव हो जाएंगे, पृथ्वी स्थानीय। वायुर्वा इंद्रो, वायु वा यानी अथवा इंद्र क्या हो जाएगा आपका, अंतरिक्ष स्थानीय, और सूर्य आपका क्या हो जाएगा, द्यु स्थानीय देवता हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने किसकी बात करी, स्थानों की बात करी, पृथ्वी स्थानीय, अंतरिक्ष स्थानीय और द्युलोक, ये तीन लोगों के तीन अधिष्ठाता देव हैं जो कि ये हैं। अब देखिए, अब तीन के बाद हम किस पर बढ़े, तैतीस पर। अभी जैसे मैंने आपसे चर्चा की थी कि ऋग्वेद और अथर्ववेद, अब अथर्ववेद भी इस चीज का समर्थन करता है कि हाँ देवता तैतीस है। अब देखिए ये तैतीस कैसे हुए, क्योंकि भाई शक्तियां तो बहुत सारी है ना, सबने अलग अलग शक्तियों की कल्पना की ना। अभी तो ये तीन तो आपने मोटे मोटे रूप से मान लिया, अब इसमें भी अलग अलग और डिवाइडेशन हो गया। देखिए कैसे कि 11 देवता तो किसमें मान लिए, पृथ्वी पर, 11 ही अंतरिक्ष में और 11 ही द्युलोक में। तो ये जो 33 करोड़ है ना, इसका कॉन्सेप्ट ये कि 33 करोड़ ना होकर उनको 33 की कैटेगरी में बांट दिया है कि 11 को आपने किस कैटेगरी में रख दिया, 11 को पृथ्वी की कैटेगरी में, 11 को अंतरिक्ष की में और 11 को द्युलोक की कैटेगरी में रख दिया। ये आपका रेफरेंस है, ये ऋग्वेद से लिया गया है और ये रेफरेंस अथर्ववेद से लिया गया है। और ये वही बात है जो यानी ये जो मंत्रों में कहा गया है इसका ही सारांश ये है। क्या क्या कहा गया, ये देवासो दिवि एकादशस्त, एकादश ग्यारह हो गए, पृथ्वी पर भी एकादश हो गए और यहाँ पर आपका ध्रुवलोक है उसमें भी क्या हो गए हैं, एकादश हो गए हैं। इसी तरीके से एकादश अंतरिक्ष एकादश पृथिव्याम एकादश, पृथ्वी पर, द्युलोक, अंतरिक्ष में और द्युलोक में सब जगह ग्यारह ग्यारह देवताओं की कैटेगरी बांट दी है कि ग्यारह जो देवता वो पृथ्वी पर हैं, ग्यारह अंतरिक्ष में और ग्यारह ही आपके द्युलोक में। इस तरीके से देवताओं की संख्या तैतीस कर दी गई है। रेफरेंस मैंने आपको यहाँ पर दे दिया है। देखिए इसी रेफरेंस को आगे बढ़ाते हुए शतपथ ब्राह्मण, आप जानते हैं यजुर्वेद का है, इसमें क्या कहा गया, और एतेरे, एतेरे ब्राह्मण आप जानते हैं कि ऋग्वेद का है, में इन तैतीस देवों के नाम मिलते हैं। शतपथ ब्राह्मण में, ये शतपथ ब्राह्मण के इस अध्याय में और ये ऐतरेय ब्राह्मण के इस अध्याय में यहाँ पर तैतीस देवताओं के नाम भी मिलते हैं। देखो कैसे आठ वसु मान लिए, ग्यारह रुद्र, बारह आदित्य, तो आप इनको जोड़ लीजिए, बारह और आठ बीस, और ये कितने हो गए हैं आपके इकतीस तो ये हो गए हैं और बत्तीसवां ये हो गया है और तैतीसवां आपका ये हो गया। तो इस तरीके से शतपथ ब्राह्मण और ऐतरेय में भी ये तैतीस की संख्या हमें देखने को मिलती है। आगे चलते हैं। अब देखो ये जो तैतीस हमने पढ़े उनका वर्गीकरण किस आधार पर करेंगे। ये यास्क ने वैदिक देवों को तीन वर्गों में बांट दिया, पृथ्वी स्थानीय, अंतरिक्ष स्थानीय और ध्यू स्थानीय देवता। यानी जो हमारे तैतीस देवता है उसको क्या करके कैटेगरी ग्यारह पृथ्वी पर हो जाएंगे, ग्यारह अंतरिक्ष में और ग्यारह आपके द्युलोक में हो जाएंगे। और ये उनका क्या है, डिस्क्रिप्शन है कि कौन कौन से देवता होंगे, नाम होंगे, तो ये आप देख लीजिएगा। अब देखो दोस्तों, ये अभी तक मैंने जो आपसे बात की ये बेसिक कॉन्सेप्ट था। ऐसा नहीं कि मैं सीधा अग्नि पर आ गई, क्योंकि अग्नि तो ठीक है आपके कोर्स में है ही है, लेकिन अग्नि को जानने से पहले ये जो वैदिक देवता है उसका कॉन्सेप्ट आपको समझना बहुत जरूरी था, क्योंकि ये एक कंफ्यूजन सा ही बना रहता है कि एक है कि तीन है कि तैतीस है।
अब मैंने यहाँ पर आपको ये कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर कर दिया है कि मूल रूप से तो देवता हमारा एक ही है, ईश्वर एक परम सत्ता है। उसकी जो है आ, हमारे विभिन्न ऋषियों ने, आ, बहुत सारे यजमानों ने अलग अलग शक्तियों को मान करके कल्पना करी, स्तुति करी, तो वो अलग अलग देवता हो गए। तो इस तरीके से हमने पहले तीन देवता, तीन देव पढ़े और फिर हमने तैतीस की कैटेगरी ग्यारह पृथ्वी पर, ग्यारह अंतरिक्ष में और ग्यारह द्युलोक पर पढ़ी। और ये देवता का जो एक कॉन्सेप्ट है मैंने आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया। अब हम यहाँ पर आ गए हैं अग्निसुक्त पर। देखिए अग्नि, अब जो परम मूल सत्ता है उसका एक शक्ति ये हुई कि भाई अग्नि जो कि प्रज्वलित होती है, प्रकाशित करती है, भरण पोषण करती है, तो उसकी जो है स्तुति की गई तो अग्नि देवता के रूप में, तो वह अग्निसुक्त कहलाया। तो अग्निसुक्त को लेकर कैसे विगत परीक्षाओं में प्रश्न आए, थोड़ा सा इस पर हम लोग देखते हैं। देखिए स्कूल व्याख्याता 2013 में पूछा गया कि ऋग्वेद में, ऋग्वेद यानी ऋग्वेद में पुरोहित किसकी संज्ञा है। यानी आपको यहाँ पर क्या जानने की जरूरत है, अग्नि का यहाँ पर क्या पूछा गया है, विशेषण पूछा गया है। ठीक है, अग्नि का विशेषण। तो हम अग्निसुक्त जब पढ़ेंगे तो हमको क्या पढ़ना पड़ेगा, विशेषण जो भी अग्नि के हैं उसको हमें पढ़ना पड़ेगा। सेकंड, प्रथम मंडलस्य प्रथम सूक्तम, ऋग्वेद के प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त, यानी आप कोई सा भी देवता पढ़ लीजिए, कोई सा भी सूक्त पढ़ लीजिए, आपको पता होना चाहिए कि वो कौन से मंडल का और कौन सा सूक्त है, यानी कि मंडल और उसके साथ उसका क्रम, ये दूसरी चीज भी आपको पता होनी चाहिए, राइट। यानी सूक्त पढ़ने से पहले आ, आपको ये मैं यहाँ पर क्वेश्चन का नेचर बता रही हूँ, आंसर तो हम लोग सॉल्व कर ही लेंगे, लेकिन आंसर तो हम जानते हैं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो आंसर की में भी है आपके पास पिछले सालों के एग्जाम में। लेकिन यहाँ पर समझने की बात यह है कि प्रश्न का नेचर क्या है और अब आपको तैयारी कैसे करनी है। ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड हमको तैयारी करनी है, तो इसमें यह है कि हमें सूक्त, जो भी सूक्त है उसके विशेषण हमें पता होनी चाहिए, वो कौन से मंडल से लिया गया है और उसका क्रम क्या है ये हमें पता होना चाहिए। देखो अगला प्रश्न, अग्नि सूक्तस्य ऋषि, यानी उस जो भी सूक्त है उसकी रचना कौन से, उस उसके जो मंत्र हैं, स्तुति की है, वो कौन से ऋषि ने किए, ये भी हमें पता होना चाहिए। ये तीसरी इंपॉर्टेंट चीज आ गई। कवि क्रतु, ये वापस आपसे विशेषण पूछ लिया गया है, यानी विशेषण ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका टीचर ग्रेड सेकंड में पूछा गया है। देखिए होता कवि क्रतु सत्य इत्यादि है, है ना, यहाँ पर ये तो आधा कर लीजिए, इत्यादि है, ये भी फिर वापस आपसे विशेषण पूछ लिए गए हैं कि किस देवता के विशेषण ये हैं।
अमृतस्य गोपा, ये देखिए यहाँ पर भी ये अमृतस्य गोपा कस्य देवस्य, ये आ जाइए। यानी विशेषण आप लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है कि किस देवता को किन किन विशेषणों से नवाजा गया है, राइट। आ, अगला प्रश्न, स देवाम एह वक्षति इत्यत्र सह इति पदेन को देवो अभिप्रेत। यानी ये ऐसा का ऐसा एक जो है मंत्र है, मंत्र की एक पंक्ति है जो कि उठा ली गई है और उसमें पूछा गया है कि यहाँ पर ये जो स है ये किस देवता के लिए आया है, इसके मायने क्या हैं दोस्तों। ये इस प्रश्न को देखें, ये, ये तो खैर बहुत आसान सी पंक्ति है और अभी हम अग्नि पढ़ रहे हैं तो आप आंसर इसका आ जाएगा, लेकिन वहां पर पेपर में जो है जब बहुत सारे प्रश्न आएंगे उसमें से पंक्ति को छांटना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो यानी ये प्रश्न हमसे क्या कह रहा है, ये प्रश्न आप लोगों को ये मैसेज दे रहा है कि आपको क्या आने चाहिए, आपको मंत्र और उनका अर्थ भी आना चाहिए, क्योंकि मंत्र की कोई सी भी पंक्ति कहीं से भी उठकर आ सकती है और उसमें पूछ लिया, आई है ना, ये देखो आई है, और इसमें पूछ लिया गया है कि यहाँ पर इस पद से क्या अर्थ है। तो मंत्र खाली एक जो आ, कहते हैं कि नहीं नहीं बस मंत्रों का आप तो आ, सूक्त देख लो, उसका देवता देख लीजिए, ऋषि देख लीजिए, छंद देख लीजिए और उसका क्रम देख लीजिए, ये सफिशिएंट है, विशेषण देख लीजिए। नहीं, ये सब तो देखने ही देखने हैं इसके, लेकिन उसके अलावा हमको मंत्र का अर्थ भी पता होना चाहिए कि हमें मोटा मोटा ये तो पता होना चाहिए कि हाँ उस मंत्र को देखते ही हम ये पहचान जाएं कि ये मंत्र कौन से सूक्त का है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। और देखते हैं आगे, ये देखिए अगेन ये 2018 में पूछा गया, यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक दे दिया गया है, पूर्वे भी ऋषि भी ईडयो नूतन ही होती है। वापस जो है ये लाइन देखिए वापस आ गई है, ठीक है। और यहाँ पर कौन से देवता की स्तुति की गई है, यानी मंत्रों को भी जानना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप विगत परीक्षाओं के प्रश्नों से इसका अंदाजा लगा सकते हैं। होतारम रत्न धातमम, अगेन यहाँ पर विशेषण पूछे गए हैं कि जो विशेषण है ये किसके लिए प्रयुक्त किए गए हैं। चलिए, ये तो विगत परीक्षाओं के प्रश्न थे, अब तक हमने बेसिक बात करी है। अब हम चलते हैं हमारे अग्नि सूक्त की तरफ और अग्नि देवता की स्तुति आप और मैं मिलकर करते हैं और देखते हैं कि अग्नि देवता को हम कितना प्रसन्न कर पाते हैं उनकी स्तुतियों के माध्यम से। तो पहले बेसिक इंट्रोडक्शन हम अग्नि का देख लेते हैं। जा, जाहिर सी बात है, मैंने आपको बता दिया है कि जो सूक्त है, सूक्त के पहले जो भी देवता आ गया तो उससे ही समझ जाइए कि वही उस सूक्त का क्या है, देवता है। तो देवता हमारा अग्नि है। मंडल, ये पहले मंडल का और पहला सूक्त है। आया था ना प्रश्न, ये जो क्रम है इसको हम क्या कहते हैं, ये क्रम है, ये क्रम हमें पता होना चाहिए। तो पहले मंडल का पहला सूक्त है अग्नि।
इसके ऋषि कौन है? देखिए विश्वामित्र और मधुछंदा, यहाँ पर आप कंफ्यूजन नहीं होंगे। अपने जो ग्रेजुएशन लेवल पर तो देखो किताबों में विश्वामित्र मिलता है, ठीक है, लेकिन हम जब हम पीजी लेवल पे जाते हैं और जब हम नेट की बात करते हैं तो वहां पर मधुछंदा भी मिलता है। और अभी आपने देखा कि जहां पर ऋषि पूछा गया उसमें दोनों ही ऑप्शन आए, विश्वामित्र और मधुछंदा, दोनों ऑप्शन एक साथ ही आए, ऑब्लिक करके इसी तरीके से ऐसा का ऐसा ही आपका उत्तर आया है। ऐसा नहीं है कि ये अलग आएगा, देखो ऐसा नहीं है कि ये इसको ए ऑप्शन दे दिया और इसको बी ऑप्शन दे दिया, नहीं, अगर ऐसा आएगा तो वो प्रश्न डेफिनेटली 101% डिलीट होगा। अगर दोनों में से एक आ जाता है कोई सा भी तो आप उसको टिक कर लीजिए, दोनों एक साथ आ जाते हैं तो भी ठीक है, लेकिन दोनों अलग-अलग ऑप्शन में आएंगे तो प्रश्न किसमें जाएगा, डिलीट होगा। इसलिए विश्वामित्र भी है और मधुछंदा दोनों ही हमें मिलते हैं। अधिकतर हमें विश्वामित्र मिलता है, लेकिन नेट में जब हम जाते हैं पीजी के उसमें तो वहां पर हमें मधुछंदा मिलता है। और छंद इसमें क्या है, गायत्री है। देखिए गायत्री छंद में कितने वो होती हैं आपके, चौबीस, चौबीस वर्ण होते हैं। इसमें तीन पाद होते हैं और एक एक पाद में कितने वर्ण होते हैं आपके, आठ आठ आठ, इस तरीके से आपके जो है 24 वर्ण आपके गायत्री में होते हैं। तो अगर ऐसे इस तरीके से पूछ लिया जाए कि गायत्री छंद में कितने वर्ण होते हैं, ये वैदिक छंद है, ठीक है, तो कितने हो गए आपके, 24 हो गए। प्रत्येक पाद में कितने होते हैं, तो आ-, 8 वर्ण होते हैं। गायत्री छंद में कितने पाद होते हैं, तो 3 हो गए ना, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया, 1 2 3, तो 8 तीन 24। इसी तरीके से आपके ज्यादातर कौन सा आएगा, गायत्री आएगा, एक त्रिष्टुप आएगा। त्रिष्टुप में आपके क्या होंगे, 4 पाद होंगे। देखिए जब त्रिष्टुप आएगा तब हम त्रिष्टुप की बात करेंगे, एक में 11 11 11 11, तो टोटल आपके त्रिष्टुप में कितने हो जाएंगे, 44 हो जाएंगे। एक अनुष्टुप आएगा, अनुष्टुप का आप जानते हैं, अनुष्टुप में कितने होते हैं, 32, उसमें भी 8-8 वर्ण होते हैं, लेकिन उसमें पाद 4 होते हैं। तो इस तरीके से यहां पर हम बात किसकी करेंगे, गायत्री छंद की। तो गायत्री छंद में कितने वर्ण होंगे आपके, 24। मंत्र कितने हैं, अग्नि जो सूक्त है बहुत छोटा सा सूक्त है हमारा, जिसमें कि टोटल 9 ही मंत्र आपके हैं। देखिए अब जो इंपॉर्टेंट जहां से प्रश्न पूछता है एग्जामिनर, यानी विशेषण या फिर अग्नि सूक्त की ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ऐसे कौन से, अ, जो कीवर्ड्स हैं जहां से प्रश्न बन सकता है, जो आपसे पूछे जा सकते हैं, वो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहला कि पृथ्वी स्थानीय देवताओं में सबसे प्रमुख देवता कौन है, ये तो हमने पढ़ लिया ना, पृथ्वी स्थानीय जो पृथ्वी का अधिष्ठाता, किसको हेड बनाया गया था, किसको वहां का इंचार्ज बनाया गया, बनाया गया था, अग्नि को बनाया गया था। तो जब जब पृथ्वी स्थानीय देवता आएंगे और उसमें आप अगर आपसे ये पूछा जाए कि पृथ्वी स्थानीय देवताओं में सबसे प्रमुख स्थान, सबसे पहला स्थान या सबसे इंपॉर्टेंट मुख्य कौन है, तो वह हमारा कौन है, अग्नि है। ठीक है, ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट लाइन।
प्रभाव और विस्तार की दृष्टि से ऋग्वेद में दूसरा स्थान, तो पहला किसका है? पहला इंद्र का है। इंद्र की स्तुति 250 सूक्तों में हुई है और अग्नि की स्तुति कितने में हुई है? 200 सूक्तों में हुई है। इसलिए इंद्र के बाद किसका सेकंड नंबर यहाँ पर कहा गया ना, दूसरा स्थान। तो दूसरा स्थान किसकी दृष्टि से? इसके प्रभाव और इसके विस्तार की दृष्टि से जो दूसरा स्थान है वो किसको दिया गया है? अग्नि को दिया गया है। ठीक है, ये अभी अभी मैंने आपको बताया ही है कि अग्नि की स्तुति कितने सूक्तों में की गई है? 200 सूक्तों में की गई है। आप जानते हैं कि ऋग्वेद में 10 मंडल है और 1000 से ऊपर इसमें क्या है आपके सूक्त हैं, तो उसमें 200 सूक्त किसमें है, किसकी स्तुति में किए गए हैं? अग्नि की स्तुति में किए गए हैं। अब यहाँ पर अब जो आ रहे हैं आपके लिए ये इंपॉर्टेंट शब्द आ रहे हैं। देखिए, विश्व वेदस, जात वेदस, ये दो विशेषण यहाँ पर दिए गए। विश्व पूरे संसार को जानने वाला, जात वेदस जाते वदस यानी सबका क्या रहस्यों को जानने वाला, जितने भी गुप्त रहस्य हैं उनको क्या करने वाला, जानने वाला कौन है? अग्नि है। और ये जो जात वेदस, ये जात वेदस कर लो, ये जात वेदस शब्द है कितनी बार प्रयुक्त हुआ है? 120 बार। खैर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपसे इतना ज्यादा नहीं पूछा जाएगा, ये तो सिर्फ आपको मैंने नॉलेज के लिए यहाँ पर लिख दिया कि पर्टिकुलर ये जो जात वेदस है इस शब्द का प्रयोग कित-, कितनी बार हुआ, 120 बार हुआ है। It's not important, but important is that कि ये विश्व वेदस और जात वेदस ये जो विशेषण यदि आपसे पूछ लिया जाए कि किसके लिए प्रयुक्त किए गए हैं, तो ये अग्नि के लिए प्रयुक्त किए गए हैं। देखिए और कौन से विशेषण है इसको देखते हैं। यस, घृत, घृत का मतलब आप जानते ही हैं, घृत का मतलब क्या होता है? घी। तो अब घी से रिलेटेड जितने भी वर्ड्स आ जाएंगे वो सब आप जानते हैं, हमारे हवन वगैरह होते हैं अग्नि में, तो हम क्या देते हैं, घी से ही तो करते हैं ना सब काम। इसलिए घी जो है अग्नि का क्या है, मुख्य पसंदीदा भोजन है। तो आ, कई बार नहीं होता जब कोई डांट रहा होता है और फिर मम्मी डांट रही होती है और बहन भाई और हमारी जो है शिकायत करते हैं, तो ना आग में घी डालने का काम, क्योंकि घी डालने से आग और ज्यादा क्या होती है, प्रज्वलित होती है। इसीलिए तो क्या कहा गया है, जहां पर भी घी आ जाए वहां पर आप क्या कर देंगे, अग्नि को याद कर लेंगे। तो चाहे वो घी के जिह्वा वाला हो, घी के मुख वाला हो, ये सारे वाले देखिए घृत जो है घृत चक्षु आंख वाला, लोम लोम जो हमारे रोम होते हैं उनके लिए कहा गया है। घृत प्रतीक, घी का जो प्रतीक होता है, ये सारे घृत वाले जो भी विशेषण है वो सब आपके किसके हो जाएंगे, अग्नि के हो जाएंगे। शोचिष केश, केश केश बाल हो गए, शोचिष यानी ज्वाल। देखो बाल से क्या मतलब आप जानते ही ना, ऐसे ऐसे ज्वालाएं निकलती है। अभी हमने एक फोटो देखी थी ना, देखो थोड़ा सा मैं बैक लेके चलती हूँ आपको, ये ये ऐसे ऐसे ये तो ये, ये केश हो गए इसके ऐसे निकलने वाले, और कैसे ज्वाला निकल रही है इसलिए इसको क्या कहा गया, ज्वाल केश कहा गया।
राइट, समझ में आ गया? चलिए आगे देखते हैं। रक्त श्मश्रु, हिरण्य श्मश्रु, श्मश्रु किसको बोलते हैं? दाढ़ी को, है ना, लाल लाल सी दाढ़ी वाला। और चूंकि जल रही है तो क्या हो गया, हिरण्य ने स्वर्ण सोने के जैसा, क्योंकि वो गोल्डन गोल्डन सी अनुभूति सी हो रही है ना, इसलिए कहा गया। तीक्ष्ण दंष्ट्र, क्या करने वाला, तीखे दांतों वाला। बब्रुलोम ज्योतिष्मान, अजस्र धर्मा, मंद जिह्वः, जुह्वस्य रक्तिम दंत, ये सारे के सारे जो आपके विशेषण हैं ये सब किसके हैं? अग्नि के हैं। ठीक है, देखिए और देखिए ये देवताओं को और क्या कहा गया, इस ये रहा इंपॉर्टेंट क्या है आपका, दूत है और क्या है आपका होता। यहाँ पे दो शब्द दिए गए हैं, एक तो दूत और ये होता। ऋत्विक है, पुरोहित है, नेता है। ऋत्विक आप जानते हैं जो या क्या करने वाला है, यज्ञ को करने वाला है। पुरोहित जो यज्ञ को करता है वो पुरोहित होता है। पुरोहित, और यहाँ पर पुरोहित जो सामने, पुरा यानी सामने जो स्थित है, यजमान बैठा हुआ और अग्नि कहाँ उसके सामने स्थित है, इसलिए इसको क्या कहा गया, पुरोहित। नेता ले जाने वाला, ये लीडर भी है। हमने जो भी उस यज्ञ में डाला तो हमारा, हमारे द्वारा डाले गए सामानों को देवताओं तक ले जाने वाला है, इसलिए इसको क्या कहा गया, नेता। और देवताओं पे हम जिस जिस देवता का आह्वान करते हैं उस देवता को बुलाकर तो अग्निदेव ही लाता है, इसलिए क्या है, लाने वाला भी है, ले जाने वाला भी है और लाने वाला भी है। रत्नधातमम, रत्नधातमम अभी पूछा गया था, रत्नधातमम विशेषण रत्नों को धारण करने वाला, अच्छे अच्छे रत्नों को धारण करने वाला। त्रिधातु, तीन धातुओं से युक्त, अन्नाद अन्न को पकाने वाला है। वरेण्य अतिथि, अतिथियों में सर्वश्रेष्ठ अतिथि को हम, आप अग्नि को हम अतिथि के रूप में जानते हैं, आप जानते हैं। शुचिदन चमकीले दांतों वाला है। धूमकेतु कैसा है, धूम की धुआं निकलता है, इसमें धुआं निकलता है, इसलिए धूम की पताका वाला है। हव्यवाट है, वैश्वानर है। और देखिए कौन से विशेषण है, रई, रई किसको बोलते हैं, धन को, धन का स्वामी है। गृहपति हमारे घर का स्वामी है। अग्नि नहीं होगी भैया, गैस नहीं होगी, चलेगी नहीं तो चाय कैसे बनेगी, खाना कैसे बनेगा, खाएंगे नहीं तो हम जीवित कैसे रहेंगे, है ना। तो जीवन जीने के लिए तो खाना जरूरी है, खाने के लिए अग्नि होना बहुत जरूरी है। तो घर का हमारा स्वामी है। पावक पवित्र होता है, वृषा वर्षण करने वाला है, तीन शीर्ष वाला है, राजा है, हरिकेश है, क्रांत दृष्टा है, क्रांत दृष्टा यानी कवि है। चंद्र भी इसको कहा गया है, चंद्र रथ भी कहा गया है। अजर हमेशा रहने वाला, अक्षुसद जल में रहने वाला। अग्नि की उत्पत्ति किससे मानी गई है, जल से मानी गई है। ऋतुषा ऋतुओं का ये रक्षक है। कवि क्रतु, कवि क्रतु का मतलब ऐसा है ये कि ये पुरानी और आने वाली सभी बातों को जानने वाला, सब रहस्यों का ज्ञाता है। कवि क्रतु अतीत और अनागत को जानने वाला है। सुप्रतीक अच्छे मुख वाला, सुंदर प्रतीक मुख वाला है। सुद्युत सुंदर कांति वाला है।
देखिए तो सारे विशेषण है। अब इसको त्रयंबक भी कहा गया है। त्रयंबक क्यों कहा गया है? कि तीन माताओं वाला है, पृथ्वी, अंतरिक्ष और ध्यू वाला है, इसलिए सहस्र सुनु अपान पात। देखो अब यहाँ पर अपान पात, इस, इस विशेषण को ध्यान रखेंगे, ये पूछा जाता है क्योंकि जलों से उत्पन्न वाला है। अग्नि में भी हम पढ़ेंगे, लेकिन तब वहां पर हम अपाम नेता पढ़ेंगे, वो जल को लाने वाला है। अग्नि और इंद्र में हमको कंफ्यूजन में नहीं आना है। अग्नि क्या है? जलों से उत्पन्न होने वाला है। इंद्र क्या है? जलों को लाने वाला है, इसलिए उसके लिए क्या आएगा? अपाम नेता आएगा, राइट। ये अपान पात है, यानी जलों से उत्पन्न होने वाला। अग्नि कहाँ से उत्पन्न होता है? जल से उत्पन्न होता है। कृष्ण वर्तमा, काले मार्ग वाला, आप जानते हैं धुआं उठती है तो काला काला सा हो जाता है, काले मार्ग वाला है। घृतावहन, घी की आहुति से इसको बुलाते हैं। सहस्र श्रृंग, हजार इसके सींग, क्योंकि बहुत सारी लपटें उठती है। यविष्ट है, यविष्ट वही हवि वाला है। मेध्य, मेध्य का मतलब हमेशा पवित्र रहने वाला है। दमुना घर का क्या है? परम मित्र है। और विशेषण अग्नि का, देखिए अब यहाँ पर अग्नि के जन्म की बात की गई है कि अग्नि का प्रथम जन्म कहाँ से बताया गया है? अरणियों से। और दूसरा जन्म कहाँ से बताया गया है? जल से। अभी जल से तो हमने पढ़ लिया, और पहला जन्म इसका क्या बताया गया है? अरणियों से बताया गया है। अग्नि का तृतीय जन्म द्युलोक में है। पृथ्वी पर इसे मातरिश्वा लाया गया, लाया था। यह देवों की मानवों को भेंट है। पृथ्वी पर अग्नि को कौन लेकर आया? मातरिश्वा लेकर आया था। अग्नि के तीन जन्म, त्रिशीर्ष पढ़ा था हमने, ये देखो त्रिशीर्ष पढ़ा था, इसके तीन सिर हैं, तीन शरीर हैं, तीन स्थान हैं, अतः ये त्रयी का प्राचीनतम रूप इसको कहा गया है। अग्नि को वृक्ष और औषधियों का गर्भ भी कहा गया है। अग्नि की पत्नी स्वाहा है, इट्स कॉमन फैक्ट है ये तो। अ-, अरणियों के संघर्षण से बल की आवश्यकता के कारण इसे ऊर्जो नपात शक्ति पुत्र भी कहा गया है। पहले होता था ना ऐसे, आ, आ, ऐसे हम अग्नि को उत्पन्न करते थे तो घर्षण होता था, बल उत्पन्न होता था, इसलिए इसे शक्ति का पुत्र भी कहा गया है। अनेक घरों में, क्योंकि हर घर में रहता अग्नि, तो हर घर में रहता है, इसलिए इसे पुरोभूत भी कहते हैं। कविशस्त कवियों के द्वारा प्रशंसनीय, नाराशंस सभी के द्वारा, जितने भी नर हैं उन सभी के द्वारा प्रशंसनीय। उषर्बुद, उषर्बुद यानी अंधकार को क्या कर देने वाला, हरने वाला, अंधकार को नष्ट कर देने वाला है। सुक्रतु अच्छे, अ, कु-, वही वाला, अ, सुक्रतु अच्छे शरीर वाला, अच्छे उसको करने वाला। विश्वपति विश्व का स्वामी है। पुरुप्रिय जज्ञान स्वयं ही उत्पन्न होने वाला है। युवा है, सत्यधर्मा है। अमीव चातन हिंसकों का क्या है, नाशक है। हविष्पति है, हविया, हवि देते हैं ना हम लोग, हवि करते हैं तो हवियों का स्वामी है। चित्र श्रवस्तमा, चित्र श्रवस्तमा यानी विभिन्न प्रकार की कीर्तियों से युक्त है। अग्नि को हम अलग अलग विशेषणों से, अलग अलग नामों से जानते हैं। इसकी बहुत सारी आपने जाना, हर घर में रहता है, हर घर का स्वामी है, इसके बिना जीवन संभव नहीं है, इसलिए विविध प्रकार की कीर्तियों से युक्त है। अंगिरा भी, अंगिरे, अंगारे निकलते हैं इसलिए इसे अंगिरा भी कहा जाता है। देखो अरणिया क्या है, अग्नि के माता पिता हैं, जन्म लेते हैं अपने माता पिता को खा जाता है, इसलिए इसे पितृहंता भी कहते हैं। ये द्योश, आकाश, जल, पृथ्वी तथा त्वष्टृ का भी पुत्र कहा गया है। तो ये विशेषण है। लकड़ी, घी अग्नि का भोजन है, मैंने आपको पहले बता दिया था। घृत इसका भोजन है, घृत इसको बहुत ज्यादा प्रिय है, और लकड़ी भी, क्योंकि लकड़ियां तो जरूरी है ही है। ये मनु की अंगुलियों रूपी दस कन्याओं से उत्पन्न इसे माना गया। ये वही दस अरणियों की बात है। अग्नि का रथ कौन खींचते हैं? मनोजवा। ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है, ये दो जो घोड़े हैं ये इनके आप नाम याद रखेंगे, मनोजवा और मनोज्ञ। घृत पृष्ठ लोहित वायु प्रेरित अश्वों द्वारा इसे खींचा जाता है। ये ऋत की प्रथम संतान है और पुरुष के मुख से उत्पन्न होता है। अग्नि सोम का भी मित्र है और सोम से अभिवृद्धि यानी और ज्यादा वृद्धि को ये प्राप्त होता है। अग्नि के यजुर्वेद में तीन रूप बताए गए हैं, ये तीनों रूप दे दिए हैं। और आर्यों के समस्त गृह कृत्य जो हैं वो अग्नि के द्वारा ही होते हैं। अब दोस्तों देखिए, अब तक जो मैंने आपको बताए वो सारे अग्नि के विशेषण थे, बहुत इंपॉर्टेंट विशेषण थे। अब ये सारे विशेषण आपको मैंने अलग-अलग किताबों से लेकर के एक जगह संग्रहित करके विशेषण दे दिए हैं कि कोई सा भी विशेषण आपसे पूछ लिया जाए, एक भी विशेषण आपका गलत नहीं होगा। इसलिए विशेषण हमारे लिए ज्यादा जानना जरूरी है क्योंकि विशेषण बहुत सारे होते हैं, कहीं से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। अब हम मंत्रों पर आ गए हैं, ठीक है। देखिए, हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास बुक नहीं हो, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर मंत्र भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। यही तो पीपीटी की ताकत है कि मंत्र आपके सामने है, कि पूरी जो चीज है वो आपको एक साथ यहाँ पर मिल रही है, राइट। तो आपको बुक में भी जाने की जरूरत नहीं है, बुक आपके सामने यहाँ पर स्वयं प्रस्तुत है। अब देखिए, मंत्रों को, आपको मंत्रों का कोई अर्थ रटना नहीं है। और देखिए मंत्रों का अर्थ का मैं आपको और ये चीज बता देती हूँ कि मंत्र तो बहुत छोटा सा ही है, चौबीस वर्ण गायत्री छंद आप जानते हैं, ठीक है, लेकिन मंत्रों का अभिप्राय बड़ा होता है। हमको तो बस इस पे कीवर्ड्स पे ध्यान देना है जो कि विशेषण इससे पूछ लिए जाते हैं, और अर्थ आपको पता होना चाहिए क्योंकि अर्थों में से भी आपने देखा कि पंक्तियां पूछ ली जाती है, लेकिन हमें यद्यपि इसको रटने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस एक बार आप समझ लीजिए। तो देखिए हम अनुवाद की तरफ चलते हैं। क्या कहा गया कि अग्निम ईड़े, ये क्या है? ये देखो, ये आप, ये वैसे तो इसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, ड़, ड़, लेकिन इसको यहाँ पर क्या बोलेंगे, ईड़े बोलेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए जब इसमें वैदिक में क्या है, जब इस ड से पहले भी क्या हो, स्वर हो, और इसके बाद भी क्या हो, स्वर हो। तो देखिए इसके पहले क्या है, आपको दिख रहा है ई है, और इसको निकाल लो, उस, इस ड के बाद क्या है आपका ए, ये दोनों ही स्वर है। तो इस ड को हम कैसे लिख देते हैं, इस तरीके से लिख देते हैं ड़, लेकिन ये बुलता क्या है, ड ही बुलेगा। लिख आप इसको इस तरीके से देखते हैं, कई जगह आप अगर स्वर नहीं होगा, अगर आगे पीछे स्वर नहीं होगा तो आप इसको ड़ बोल सकते हैं, लेकिन अगर आगे पीछे स्वर होगा तो वैदिक उसमें इसको क्या कहा जाएगा, ड। ठीक है, इसके जब ड के आगे भी स्वर और पीछे भी स्वर हो तो आप इसको लिखेंगे तो इस तरीके से, लेकिन बोलेंगे क्या, ड। ठीक है, तो अग्निम यानी अग्नि की ईड़े यानी स्तुति करता हूँ। विश्वामित्र कह रहे हैं कि मैं विश्वामित्र ईड़े यानी स्तुति करता हूँ, किसकी, अग्निम, अग्नि की। द्वितीय विभक्ति हो गई यहाँ पर, किसकी स्तुति कर रहे हैं, अग्नि की। तो अग्नि में द्वितीय विभक्ति हो गई कि मैं अग्नि की स्तुति करता हूँ। तो अब देखिए विशेषण और विशेष्य, अग्नि हमारी क्या द्वितीय विभक्ति हो गई, तो यहाँ पर हमारे विशेषण भी आप जानते हैं, विशेषण और विशेष्य की जब हम बात करेंगे तो समान विभक्ति समान लिंग में होते हैं। तो अब अग्नि के कौन कौन से विशेषण दिए गए कि कैसे अग्नि की मैं स्तुति करता हूँ, जो क्या है, यज्ञस्य पुरोहितम, पुरोहितम, लेकिन किसका पुरोहित, यज्ञ का, यज्ञस्य पुरोहितम। ऐसे अग्नि की मैं स्तुति करता हूं जो यज्ञ का क्या है, पुरोहित है, यज्ञ में हमारे सामने जो स्थित है। और जो क्या है, देवम, क्या है, देवम यानी दिव्य गुणों से युक्त है। जितने भी गुण देवता में होते हैं, जितने भी दान आदि चाहे किसी भी तरीके के, हर प्रकार से जो गुणों से क्या है, युक्त है। और क्या है, ऋत्विजम, जो क्या है, ऋत्विक है। और क्या है, होतारम, होता, होता यानी यज्ञ में क्या करने वाला, बुलाने वाला, यज्ञों को, जितने भी हमारे ऋषि हैं उनको यज्ञों में बुलाने वाला, हमारी आहुतियों को ले जाने वाला, बुलाने वाला। और रत्न धा-, धातमम, जो कि क्या है, रत्नों को धारण करने वाला है, ऐसे अग्नि देवता की मैं स्तुति करता हूं। तो यहाँ पर देखिए, ये तो अग्नि हो गया और ये ईड़े, ये आपकी क्रिया हो गई कि मैं स्तुति कर रहा हूं। अब ये सारे बाकी आपके विशेषण हो गए। नंबर एक, कैसा है वो, यज्ञस्य पुरोहितम, यज्ञ के पुरोहित की, देवम, ऋत्विजम, होतारम और रत्न धातमम, ये पांच आपके यहाँ पर विशेषण दे दिए गए हैं कि मैं ऐसे अग्निदेव की स्तुति करता हूँ जो यज्ञ का पुरोहित है, जो देव है, जो क्या है, ऋत्विक है, जो होता है और जो रत्नों से युक्त है। ये देखिए अर्थ देख लेते हैं एक बार कि यज्ञ के पुरोहित दानादि गुणों से संपन्न देवताओं के ऋत्विक एवं होता अर्थात यज्ञ में बुलाने वाले, रत्नों को धारण करने वाले अग्नि देवता की मैं स्तुति करता हूँ। और यहाँ पर ये देखिए ईड़े, ईड़े को क्या कहा गया, ईड़ स्तुत धातु से ये बना है और ये लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप है।
पुरोहितम की उत्पत्ति पुरस, पुरस आप जानते हैं अव्यय है, तो क्या हो जाएगा पुरस, और ये जो धा है, धा किसमें बदल जाता है, ही में बदल जाता है, इसलिए, और कत यहाँ पर प्रत्यय लगा हुआ है। यज्ञ में यज धातु, नंग आपका हो गया प्रत्यय, और यहाँ पर यज्ञ हो गया। रत्न धातमम, रत्नानाम धाता इति रत्नधा, क्विप प्रत्यय लग करके रत्नधा, और फिर तम प्रत्यय रत्नधातमम। ये थोड़ा व्याकरण की टिप्पणी है, व्याकरण इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको ये जो विशेषण है उनका अर्थ मैं यहाँ पर बताती जा रही हूँ। आगे चलते हैं, देखिए अग्नि, अब देखो या, यहाँ तो है पूर्वे भी, ये तो क्या है आपका, क्या हो गया वैदिक रूप, लेकिन लौकिक अब क्या प्रचलित है, अब पूर्वई, अब क्या हो जाएगा, अब क्या प्रचलन में है पूर्वई, पहले क्या चलता था पूर्वे भी, ठीक है, ऐसे ही तो अग्नि क्या है पूर्वे भी, यानी जो पहले टाइम के जो ऋषि हुआ करते थे, जितने भी पहले के ऋषि थे उनके द्वारा स्तुति किया जा रहा है। ईड़े, ईड़े वापस आ गया, ईड़े ने स्तुति किया जाता है। और नूतन ही उत, और जो वर्तमान में यानी पुराने कैसे हो गए, जैसे आपके भृगु ऋषि हो गए और जो भी मरीच ऋषि हो गए, जैसे जो भी पुराने थे, और वर्तमान कैसे, जैसे मैं विश्वामित्र, अभी स्तुति कौन कर रहा है, विश्वामित्र कर रहा है, तो मैं विश्वामित्र, ठीक है। तो हे अग्निदेव, ऐसा नहीं है कि आपकी स्तुति मैं कर रहा हूं, आप पहले भी ऋषियों के द्वारा स्तुति किया जा किए जाते थे और आप आज भी क्या कर रहे हैं, मेरे जैसे देवताओं के, मतलब मेरे जैसे ऋषियों के द्वारा भी आज भी आपकी स्तुति की जा रही है। और सह यानी वह अग्निदेव, देवान यानी देवताओं को, देखो अब इसको तोड़ो, ये क्या है ए, इसको तोड़ लोगे आप, ईह हो जाएगा और आ निकल जाएगा, और ये आ किसमें जुड़ जाएगा, इसमें हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ईह आवक्षति, ये इस तरीके से हो जाएगा। ये वक्षति आपका वैदिक रूप है, लौकिक में क्या होता है, ये वक्षयति होता, ठीक है। देखो आ, ये क्या कहा गया कि हे अग्निदेव, आप पूर्वे भी ऋषि भी, अब विशेषण विशेष पूर्वे भी हो गया तो यहाँ पर ये ऋषि भी हो गया, तो प्राचीन जो भी देखो भृगु अंगिरा आदि ऋषियों के द्वारा आप स्तुति किए जाते थे, और ईडे यानी स्तुति, और नूतन ही और नवीन, और जो अब वर्तमान में जो देवता है उनके द्वारा भी आपकी स्तुति की जा रही है, ठीक है। और स यानी वह अग्निदेव, देवान, देवान यानी देवताओं को, यानी जिसके लिए हम हवन कर रहे हैं ना कि भाई ये प्रसन्न हो, हनुमान जी प्रसन्न हो, शंकर जी प्रसन्न हो, उनका भोग उन तक लेके जाओ, सबको प्रसन्नता की हम कामना करते हैं, तो उन सब देवताओं को यह यानी यहाँ पर, यहाँ पर यानी जिस यज्ञ में मैं आपकी स्तुति कर रहा हूं, मैं आपका आह्वान कर रहा हूं, तो यहाँ पर उस यज्ञ में आप क्या लेके आए, आवक्षति यानी उन देवताओं को लेकर आए, उनको प्राप्त कराए, ठीक है। ये वैदिक रूप है, मैं आपको बता ही चुकी। ईडे यहाँ पर यत प्रत्यय लगा हुआ है, और वक्षति वह धातु से लोट लकार के अर्थ में यहाँ पर लट लकार यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है।
देखिए अब अग्निना, ये देखो अग्निना, ये आपको दिख रहा है तृतीया विभक्ति है, यानी अग्नि के द्वारा। क्या होता है अग्नि के द्वारा? कैसा अग्नि के द्वारा हम किस किस को प्राप्त करें? यानी जिस अग्नि की हम स्तुति कर रहे हैं उस अग्नि की, यानी ऐसे स्तुति किए जाते हुए अग्निदेव के द्वारा हम किसको? रईम यानी धन को, अश्नवत, अश्नवत यानी प्राप्त करें, धन को हम प्राप्त करें। और वो धन कैसा हो देखो, पोषमेव, और पोषण को भी प्राप्त करें। दिवे दिवे, दिवे दिवे का क्या मतलब होता है? दिवे दिवे का मतलब होता है प्रतिदिन। लौकिक में इसकी जगह क्या शब्द मिलता है? प्रतिदिन। और वैदिक में क्या मिलता है? दिवे दिवे, राइट। तो प्रतिदिन हम आपके द्वारा धन को प्राप्त करें, पोषम, कल्याण को, पोषणता को प्राप्त करें, यशसम, यश को प्राप्त करें, और वीरवत्तमम। और वीरवत्तमम ये एक छोटा सा शब्द है लेकिन इसका भाव बहुत सारा है कि हम वीर पुत्र पौत्र संपत्ति, ऐसी संपत्ति, ऐसे पुत्र पौत्र जो वीरता आदि गुणों से युक्त हो, ऐसे वीर पुत्रों को हम प्राप्त करें। किसके द्वारा? हे अग्निदेव आपके द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर अग्निदेव की स्तुति की जा रही है कि हम आपसे ये ये चीजें प्राप्त करें। क्या क्या चीजें? स्तुति किए जाते हुए अग्नि से, स्तुति तो हम कर ही रहे, राइट। अग्नि से यजमान प्रतिदिन, ये दिवा दिवे दिवे यानी प्रतिदिन किस किस को प्राप्त हो? रईम धन को, और अश्न, अश्नवत का मतलब तो प्राप्त हो, पोषमेव पोषण को, पोषण से प्राप्त होने वाले यश, और यशसम यश को, और वीरवत्तमम देखो पुत्र भृत्य आदि वीरों से अत्यधिक युक्त रईम यानी धन को अश्नवत यानी प्राप्त करें। तो हे अग्निदेव आप हमको ये सब चीजें भी दें। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए अग्नि, अब यहाँ पर ये आपको पता चल रहा है ये संबोधन है, ये संबोधन है। तो अब ऋषि कह रहा है कि अग्नि, हे अग्निदेव, क्या करें आप? यम यज्ञम अध्वरम। अध्वरम किसमें कहते हैं? अध्वरम कौन सा यज्ञ? यज्ञ कैसा? अध्वरम ऐसा यज्ञ न ध्वर, जिसमें क्या हो? जिसमें हिंसा नहीं हो। देखिए न विद्यते ध्वरः, हिंसा, जहां पर किसी प्रकार की हिंसा नहीं हो उसको हम क्या कहते हैं? अध्वरः। तो यहाँ पर अध्वर ये किसका विशेषण है? यज्ञ। क्या? यज्ञम। कैसा यज्ञ? ऐसा यज्ञ जिसमें किसी भी प्रकार की कोई हिंसा नहीं हो। ठीक है, तो हे अग्निदेव हिंसा से रहित, इसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं, हिंसा से रहित यज्ञ को विश्वतः, विश्वतः, विश्व का मतलब संसार, यानी चारों ओर से क्या करते हो आप? परिभूरसी यानी व्याप्त करते हो। यानी हम क्या कर रहे हैं, जो यज्ञ कर रहे हैं वो यज्ञ कैसा है? हिंसा से रहित यज्ञ है। उसको आप विश्वतः यानी पूरे विश्व, विश्व से यहाँ पर क्या मतलब है, पूरा ये जो ब्रह्मांड है, पूरा जो संसार है, सभी दिशाओं में, आकाश पाताल सभी लोकों में, सभी ओर से आप इसको क्या कर रहे हो, परिभूरसी यानी इसको प्राप्त कर रहे हो, इसको आप व्याप्त कर रहे हो। स यानी वह अग्निदेव, वही आप क्या करें, यदि यानी यह जो यज्ञ है, देवेशु गच्छति, देवेशु यानी देवताओं के लिए भी गच्छति यानी ले जाते हो। यानी जिस यज्ञ को आप सब दिशाओं में हमारे लिए व्याप्त कर रहे हो, उस यज्ञ में तो हम आहुति डाल रहे हैं ना, दूसरे देवताओं को भोग डाल रहे हैं, तो वही यज्ञ को आप उसमें जो हम आहुति डाल रहे हैं अग्निदेव, आप उस यज्ञ को कहाँ तक, दूसरे देवताओं तक भी आप लेकर जाते हो, उनको प्राप्त कराते हो। देखो हे अग्नि, हे अग्निदेव, तुम जिस हिंसा से रहित यज्ञ को सभी दिशाओं में प्राप्त कर रहे हो, वही यज्ञ देवताओं को भी तृप्ति के लिए प्राप्त होता है। क्यों? क्योंकि उन देवताओं तक उनका भरण, जो हम आहुति दे रहे हैं, जो भोजन हम उसमें डाल रहे हैं, उस उनको देवताओं तक ले जाने का काम कौन करता है? अग्नि ही तो करता है। तो आप उन देवताओं की तृप्ति के लिए भी उसको प्राप्त करवाते हो। देखो अग्नि को क्या क्या कहा गया? अग्नि, आप क्या हो? अग्नि। हे अग्नि देवता, आप होता हो। होता मैंने आपको बता ही दिया था, हवन करने वाला, बुलाने, देवताओं को बुलाने वाला, ठीक है। कवि क्रतु, कवि क्रतु अतीत और ये अनागत को जानने वाला। सत्य, सत्य रूप यानी आप असत्य नहीं बोलते हो, आप कैसे, आपका नियम कैसा सत्य बोलने का। चित्र श्रवस्था में इस विशेषण को हम पहले भी पढ़ चुके हैं, विविध प्रकार की कीर्तियों से युक्त। तो ये तो यहाँ पर एक दो तीन चार तो आपके विशेषण हो गए, तीन और चार की है। अग्निदेव आप कैसे होता, यज्ञों को संपन्न करने वाले, कवि क्रतु अतीत अनागत को जानने वाले, सत्य रूपी गुणों से युक्त और विविध प्रकार की कीर्ति से युक्त, ठीक है। और देवो देवे भी, यानी आप देवता आप तो हैं ही हैं, और देवे भी तृतीया विभक्ति है, और देवताओं के द्वारा आगमत, आप क्या करें, आए। देवे भी तृतीया विभक्ति हम जानते हैं, तो आप क्या करें, हे अग्निदेव, आप देवे भी देवताओं के साथ आगमत यानी यहाँ पर आए कि जो यज्ञ मैं कर रहा हूँ, जिस यज्ञ में मैं आपकी स्तुति कर रहा हूँ, तो आप तो आए। और आप कैसे हैं? आप यज्ञ को करने वाले हैं। आप कैसे हैं? आप अतीत और अनागत को जानने वाले हैं। आप मिथ्या से रहित हैं, आप विविध प्रकार की कीर्ति से युक्त हैं। तो ऐसे हे अग्निदेव, आप देवे भी देवताओं के साथ यहाँ पर आए, इस यज्ञ में आए। देखो यज्ञ को ये आपका होता हो गया, अतीत अनागत ये आपका कवि क्रतु हो गया, मिथ्या से रहित ये आपका सत्य हो गया, और फलों को प्रदान करने वाला विविध प्रकार की कीर्ति से युक्त आपका चित्र श्रवस्थ में हो गया, दिव्य गुणों से युक्त ये अग्नि देवता, ये अग्निदेव हो गया आपका, अन्य देवताओं के साथ ये देवे भी हो गया, और आगमत यानी यज्ञ में आए, ये प्रार्थना यहाँ पर की जा रही है। देखो कवि क्रतु यहाँ पर क्या हो गया आपका, कोई अलग अर्थ निकल रहा है, इसलिए यहाँ पर बहुव्रीहि समास हो गया है। चित्र श्रवस्तमः, ये इसमें तमह लग रहा है तो तमप प्रत्यय यहाँ पर हो गया है, और आगमत आगच्छतु अर्थ में यहाँ पर लोट लकार हो तो होना चाहिए, लेकिन तू के ऊ का यहाँ पर लोप हो गया है, इसलिए यहाँ पर आगमत हो गया है। नेक्स्ट देखो, यदंग दाशु से, त्वम अग्ने भद्रम करिष्यसि, तव, तव, ठीक है, देखो तव इसको तोड़ोगे क्या हो जाएगा, एतत्, क्या हो गया, स, सत्य अंगीर, सत्यम अंगीरः। क्या कहा गया यहाँ पर कि है अग्निदेव, ठीक है, यदंग जो आप क्या करते हो, दाशु से, त्वम अग्नि, यहाँ पर ये देखो, ये त्वम अग्नि, हे अग्निदेव, तुम जो ये क्या करते हो, दाशु से, क्या हो गया, हवि का दान, चतुर्थी विभक्ति हो गई यहाँ पर, दाशु से, ठीक है, गे प्रत्यय होता है ना, गे में से क्या बचा, ए बचा, तो ये चतुर्थी का आपका एक वचन रूप है कि आप क्या करने वाले, हवि का दान करने वाले यजमान के लिए। दाशु से किसके लिए कहा गया, यजमान के लिए। और वो कैसा यजमान है, जो हवि का दान करता है, जो भी यज्ञ करता है। देखो यज्ञ हम लोग ही तो करते हैं, तो हम कौन हुए, यजमान हुए। जो भी स्वाहा, जो भी आहुति कौन देता है, यजमान ही देता है। तो हवि का दान कौन कर रहा है, यजमान ही तो कर रहा है। तो यजमान, कौन सा यजमान, हवि का दान करने वाले यजमान के लिए आप क्या करते हो, भद्रम करिष्यसि, आप उसका कल्याण करोगे। अब यहाँ पर भद्रम के लिए देखो बहुत सारा है, क्योंकि कल्याण से मतलब है, कल्याण से मतलब आप उसको धन भी दोगे, आप उसको घर भी दोगे, आप उसको प्रजा भी दोगे, पशु भी दोगे, सारी चीजें, धन संपत्ति सब चीजें मांग लो आप तो अग्निदेव से, है ना। आदि कल्याण करने वाले पदार्थ करिष्यसि, भविष्य की बात हो रही क्योंकि वो कर रहा है आपके लिए, हवि दे रहा है, तो आप उसको ये सब प्रदान करोगे, ठीक है। तो तव एतत्, ये सब जो है, तव यानी तुम्हारे ही, एतत् यानी ये जो सारे पदार्थ है ना, ये जो सब कर रहे हो, देखो वो जगदीश जी की आरती नहीं है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, तेरा तुझको अर्पण, ये जो सारे पदार्थ तुम मुझे दे रहे हो वो सब किसके हैं, सब तुम्हारे ही हैं। तो ये क्या, क्या कहा गया कि ये सब पदार्थ तुम्हारे ही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये क्या है, सत्य ही है। तो अंगीरह, हे अंगीरह, तो यहाँ पर देखो अग्नि है, उसको अंगीरा मुनि को जन्म देने वाले अग्नि देवता, क्योंकि उसमें से अंगारे उत्पन्न होते हैं ना, इसलिए कहा गया कि अंगीरा अथवा कि है अंगीरा मुनि को जन्म देने वाले अग्नि देवता, है ना, अंगीरा भी कहा गया है। यह बात सत्य ही है, इसमें किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं है। तो इसका भाव क्या है, भाव यह है कि जो यजमान आपके लिए हवन कर रहा है और उस हवन में, हवन के प्रतिफल के रूप में आप उस यजमान का जो कल्याण कर रहे हो, चाहे वो किसी भी माध्यम से कर रहे हो, चाहे आप उसको पशु दे रहे हो, चाहे आप उसको अच्छी बीवी दे रहे हो, चाहे आप उसको अच्छा पुत्र दे रहे हो, आशीर्वाद दे रहे हो, ठीक है, चाहे आप उसको राजा के, राजा है तो उसको प्रजा दे रहे हो, व्हाटएवर, जो भी कल्याण का भाव आप उसके लिए प्रदान करोगे, वो सारे पदार्थ किसके हैं, आपके ही हैं, राइट। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। उप, उप का मतलब क्या होता है, समीप, पास आना। त्व यानी तुम, अग्नि, हे अग्निदेव।
हे अग्निदेव, वापस आ गया देखो दिवे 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 का मतलब बताया था मैंने आपको पहले, प्रतिदिन, कि प्रतिदिन, ठीक है, प्रतिदिन क्या करते हुए हम जो है यज्ञ का अनुष्ठान करते, दोषावस्थ यानी यज्ञ का दोषावस्थ, दोषा का मतलब होता है रात और दिन, दोषावस्था का मतलब क्या होगा, रात और दिन हम सब आपका क्या करते हुए, किससे, दिया यानी बुद्धि से आपका अनुष्ठान करते हुए। देखो दोषा का मतलब क्या हो जाएगा, रात, राइट, और वस्तः का मतलब क्या हो जाएगा, दिन। दिख रहा है, वापस लिखो, इसका मतलब क्या हो जाएगा, रात, और वस्तः का मतलब क्या हो जाएगा, दिन, और ये आपका प्रतिदिन हो ही गया, ठीक है, कि हे अग्निदेव प्रतिदिन रात दिन रोज हम क्या करते हुए, धिया यानी बुद्धि, हमारी उत्तम बुद्धि से आपका अनुष्ठान करते हुए आपके क्या आते हैं, हम समीप आते हैं, यानी रात दिन सारे दिन हम आपकी पूजा करते रहते हैं। पूजा से मतलब आहुति देते रहते हैं, आपकी स्तुति करके कर, करते हुए हम आपके क्या करते हैं, समीप आते हैं। और समीप भी कैसे आते हैं, नमो भरंत, नमस्कार करते हुए, मतलब हाथों को ऐसे जोड़ते हुए हम आपके उप एमसी, अब आपके हम क्या आते हैं, पास आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो आप कैसे हैं, राजंतम, राजंतम यानी प्रकाश, राजित होते हुए, प्रकाशित होते हुए, और अध्वराणाम हिंसा से रहित जो यज्ञ हैं उसके क्या आप रक्षक हैं, ठीक है। गोपामृतस्य, ये आपसे पूछा ही गया था कि गोपाम अमृतस्य, इसको जो गो, गोपाम अम, और ये गोपा हो गया और ये अमृतस्य, अमृतस्य गोपा, राइट। तो क्या हो जाएगा आपके हिंसा रहित जो यज्ञों के, या इधर से ये पूरा मिल जाएगा, हिंसा रहित यज्ञों के आप क्या हैं, रक्षक हैं। दीदीविम यानी प्रकाशित होते हो, वृद्धि को प्राप्त करते हो, वर्धमानम बढ़ते हुए, स्वेद में यानी अपने घर में। तो रा, प्रकाशमान राजंतम यानी प्रकाशमान होते हुए, हिंसा से रहित यज्ञों के रक्षक, ऋतस्य यानी सत्य रूपी कर्म फलों को पुनः पुनः क्या करने वाले, दिदिविम यानी पुनः पुनः उनको प्रकाशित करने वाले, और स्व यानी अपने दमे यानी घर में वृद्धि को क्या करते हो, प्राप्त होने वाले। हे अग्निदेव, हम आपके पुराना वाला जो श्लोक है उसको मंत्र है उसको यहाँ पर जोड़ दिया गया है कि हम आपके क्या आते हैं, समीप आते हैं। और ये हमारा आखिरी मंत्र है को देखो जिस प्रकार से एक बेटे को, बच्चे को जो भी रिक्वायरमेंट होती है कि देखो मुझे ये खिलौना चाहिए पापा, मुझे घड़ी चाहिए पापा, मुझे ये चाहिए, तो पिता उसके लिए क्या बहुत इजी गोइंग हर चीज अवेलेबल कराता है। तो जिस प्रकार से एक पुत्र के लिए पिता आसानी से पहुंचने योग्य होता है, वैसा ही भाव आप हमारे लिए रखें। हम भी आपके पुत्र हैं और आप हमारे लिए क्या बने, क्या बने, बहुत आसानी से, सरलता से प्राप्त करने योग्य बने। देखो, बच्चे को कोई भी चीज मनवानी होती है अपनी बात तो मम्मी के पास जाता है, और कोई चीज खरीदनी होती है, बाजार से मंगवानी होती है तो पापा के पास जाता है। उसको पता है मुझे जो है क्रिकेट का किट तो पापा ही दिलाएंगे भाई, मुखिया अर्निंग सोर्स तो पिता ही है, तो पैसा, पैसे की जहां बात आएगी तो पिता के पास जाएगा। तो ऐसे जिस प्रकार से पिता अपने पुत्र के लिए अच्छा फल देने वाला, उसके लिए आसानी से पहुंचने वाला होता है, वैसे ही आप भी हमारे लिए बने। तो सह यानी वह, अग्नि, नह, नह का मतलब हमारे लिए। आप कैसे बने? पिता एव, पिता के जैसा। कैसे? सुनवे, सुनवे यानी पुत्र, जैसा पुत्र के लिए क्या होता है पिता के समान हो, वैसा ही वह यानी वह अग्निदेव आप नह यानी हमारे लिए, सह अग्नि, हे अग्निदेव नह आप हमारे लिए कैसे बने? सुपायनो भव, आसानी से प्राप्त करने योग्य बने, सुप्राप्य बने। सचस्वहा न, हमारे लिए क्या करें? सुप्राप्य बने, स्वस्थ है और हमारा कल्याण करने वाले बने। तो जिस प्रकार से पिता पुत्र के लिए होता है वैसे ही आप हमारे लिए बने। तो दोस्तों ये हमारे यहाँ पर नौ मंत्र अग्नि के कंप्लीट हो गए हैं। हर एक उसका भाव मैंने आपको बता दिया है कि किस मंत्र में क्या क्या दिया गया, उनको आप दोबारा पढ़िएगा, आपको सब समझ में आ जाएगा। चलिए देखिए, दिवे दिवे, दिवे दिवे का ये वैदिक है, इसको हमने लौकिक में इसमें क्या अर्थ होगा मैंने आपको बताया। दिवे दिवे यानी प्रतिदिन, तो देखो प्रतिदिन ही आपका उत्तर हो गया, शब्द का अर्थ क्या हो जाएगा? प्रतिदिन। नेक्स्ट है विश्वपतिना, विश्व का स्वामी। विश्वपतिना के साथ किसका संबंध है? ये विशेषण किसके लिए कहा गया है? विश्वपति हम जानते हैं ये अग्नि के लिए कहा गया है, तो अग्नि होगा, तो सिंपल है। पुरोहित, सामने यज्ञ में जो हमारे सामने स्थित है वह क्या है? पुरोहित, तो अग्नि को पुरोहित कहा गया है, तो ये विशेषण भी किसका है? अग्नि का है। कवि क्रतु, कवियों के द्वारा जो कवि क्रतु जो अतीत और अनागत को जानने वाला है, तो वह भी कौन है हमारे लिए? अग्नि है। अब देखो जो पिछले, पिछली परीक्षा वाले प्रश्न उनको हम सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से। पुरोहित वापस आ गया, तो ऋग्वेद में पुरोहित किसकी संज्ञा दी गई है हमको पता है, अग्नि को कहा गया है, तो इसमें हम ए ऑप्शन के साथ जाएंगे। नेक्स्ट देखो प्रथम मंडल का, ये हमने देख लिया था, प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है कौन सा है? अग्नि सूक्त है, तो इसमें हम अग्नि के साथ जाएंगे, राइट। नेक्स्ट देखो अग्नि सूक्त के ऋषि कौन है, ये मैंने आपको बता दिया। देखो ये टीचर ग्रेड सेकंड 2016 में पूछा गया, तो इसमें मधुछंदा और विश्वामित्र दोनों ही ऑप्शन दिए गए हैं, राइट। तो इसमें हम बी ऑप्शन के साथ जाएंगे। नेक्स्ट कवि क्रतु, अभी वापस पूछ ही लिया मैंने आपसे, तो कवि क्रतु किसका विशेषण है? अग्नि का विशेषण है। होता हो गया, कवि क्रतु हो गया, सत्य हो गया इत्यादि, ये सारे हमने पढ़ लिए, सारे विशेषण मंत्रों में आए हुए हैं, ये पढ़ लिए। तो ये सब विशेषण किसके हैं? अग्नि के हैं, सिंपल है। अमृतस्य गोपा किसको कहा गया? अभी हमने आठवां जो मंत्र पढ़ा था वो यही था, तो ये अग्नि को कहा गया है।
स देवान यानी वह अग्निदेव, आप क्या करें, देवा देवताओं को यह यानी यहाँ पर आवक्षति यानी लेकर आए। तो यहाँ पर सह किसके लिए आया है, तो आप दूसरे देवताओं को लाने का काम कौन करेगा, अग्नि करेगा। तो अगर अब हमको अर्थ पता होगा तो हम बहुत आसानी से पता लगा पाएंगे कि किस देवता की बात यहाँ पर हो रही है। इसके बाद देखो, ये पूरे भी प्राचीन ऋषियों के द्वारा और नवीन यानी अब जो वर्तमान कालिक उन ऋषियों के द्वारा भी हे अग्निदेव आप क्या करने योग्य हो, स्तुति करने योग्य हो, और आप उन सब देवताओं को लेकर यहाँ पर आए। तो यहाँ पर ये किसके लिए कहा गया है, अग्नि के लिए कहा गया है। और होतारम रत्नधातमम इति विशेषण, ये दोनों विशेषण किसके लिए कहे गए हैं, होतारम यज्ञ को करने वाला, रत्नों को धारण करने वाला कौन है हमारे लिए, अग्निदेव है। तो इसमें हम अग्नि वाले ऑप्शन के साथ जाएंगे। तो दोस्तों ये हमारा अग्निसुक्त था, इसमें हमने बहुत अच्छे से जाना। सबसे पहले हमने देवता के कॉन्सेप्ट को क्लियर किया। देवता के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के बाद हमने क्या किया, अग्निदेव के से जो रिलेटेड प्रश्न कैसे आते हैं उसके नेचर को हमने जानने की कोशिश करी, और नेचर को जानने के बाद हमने अग्निसुक्त को पढ़ा, और अग्निसुक्त को पढ़ने के बाद हम इस डिसीजन पर पहुंचे और हमने ये सीख लिया कि हमें जो है अग्नि जो भी देवता है उसका क्रम हमको पता होना चाहिए। पहले मंडल का पहला देवता ऋषि हमको पता होना चाहिए, विश्वामित्र या मधुछंदा। छंद हमको पता होना चाहिए कि गायत्री है, मंत्र कितने हैं, नौ मंत्र हैं, ये चीजें। और उसके अलावा विशेषण जितने भी हमने पढ़े वो विशेषण सारे हमको पता होने चाहिए। और लास्टली अग्निदेव की स्तुति में किए गए जो मंत्र हैं उन सबको हमने अच्छे से विस्तार में पढ़ा। हर मंत्र का अर्थ मैंने आपको यहाँ पर बताने का प्रयास किया। तो मैं आशा करती हूँ कि अग्निसुक्त से आने वाला एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार।
Subscribe करें हमारा YouTube channel, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी YouTube अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।